बिस्मिल्ला रह्मान रहीम अस्सलामों अलेकुम आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अबाउट 21.4 एकसाइस का क्वेस्टिन नुम्बर 3 इस पे हमने पार्शिल फ्रेक्शन अप्लाई करना है हमने डिनॉमिनेटर में दिखा कि यहाँ पर एक पर लिखावा था लीनियर एक्वेशन यानि पावर 1 और एक पे थी पावर 2 तो हमने जिस पे पावर 1 थी उसके उपर नियुम्रेटर A सेट किया और निचे रिखा 1 प्लस X और फिर हमने 1 प्लस X स्क्वाइर पे स्क्वाइड था तो उसको टू पाउट्स में मिरिक किया पहरे आपने single one plus x square यानी power one है और पर one plus x square पर power two है और उपर आपने numerator सेट की bx plus c और dx plus c because यहाँ पर denominator में quadratic equation given है यानी x square given है इसके बाद हमने यहाँ LCM लेना है तो LCM लेने के लिए हमने starting two terms का LCM लिया और third term को as it is copy किया अब यहाँ पर denominator आजाएगा one plus x और फिर one plus x square और जब हमने यहाँ पर इसको simplify किया तो यहाँ पर आजाएगा e bracket में और फिर one plus x square फिर plus फिर लिखा भी x plus d यानी denominator और इसके साथ आजाएगा one plus x यह हमने first step done कर लिया यानी starting two terms का हमने यहाँ पर इस तरह से LCM से solve कर लिया है अब हमने यह काम करना है कि अब next step में अब यहाँ पर यह two fraction में values हैं तो अब हमने इन दोनों का LCM solve करना है तो यहाँ पर देखें numerator denominator one plus x है लिखती है फिर one plus x square है और एक साथ two है पावर एक साथ one तो प्लस होंके बन गया three और यहाँ पर यह solve हुआ तो फिर one plus x square plus bx plus c bracket में one plus x bracket close और यहाँ पर bracket के अंदर आजएगा one plus x square power square यानि three power denominator में थी तो one cancel होई two remaining फिर यहाँ लिखा हमने dx plus e यानि numerator और इसको multiply किया one plus x और फिर bracket में one plus x square क्योंके three power थी नीचे और उपर dx plus e के नीचे थी two तो one cancel होई one remaining अब हमने next काम यह किया इन में इसे हमने common देखा कि एक side पे next one plus x square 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 और दोसे side है one plus x square यानि इसे नीच पर two terms given है तो इसे one plus x square दोनों में common है तो हमने common ले लिया तो यहाँ bracket में रह गया A ए पर bracket में one plus x square पर bx plus c और ब्रैकेट में 1 प्लस X ब्रैकेट क्लोज और यहां पर हम लिखनेंगे 1 प्लस X स्क्वाइर वन टाइम क्योंके वन टाइम तो हमने बाहर ले लिया है फिर प्लस पिर हमने लिखा है यहां पर D X प्लस E पिर 1 प्लस X और पर one plus x square नहीं लिखेंगे क्योंकि हो बाहर ले चुके है bracket हम curl bracket close कर देंगे ये फस ट्रम और second ट्रम में से one plus x square बाहर आ चुका है फिर हमने लिखा one plus x denominator में और bracket में फिर one plus x square पर cube अब हमने चेक किया देगे उपर one time है one plus x square नीचे 3 time है तो यहां remaining बज़ गया one plus x square पर ये तीन में से cut गया ये वाला cancel हो गया तो यहां पर square रह गया अब हमने यहां पर simplify करना है नीचे को पहले हमने brackets को open करना है a plus ax square फिर bracket बना देंगे फिर plus फिर bx plus bx square plus cx plus c और फिर one plus x square as it is फिर plus अब dx को one secure dx फिर dx square plus e फिर plus ex नव हमने next step में गाम किया गी यहां पर हमने इसको again multiply किया one plus x square के साथ तो यहां पर हमारे सामने आता जाएगा result अब आप दीखते जाएए a को जब हमने one से multiply किया तो यहां पर multiply होके result आ जाएगा a फिर plus फिर a को x square से किया ax square फिर x square को one से किया ax square फिर फिर यह एकस square को x square से किया तो यह एकस pourrait फिर उसके बाद bx को one से किया bx और bx को x square से तो bx cube फिर फिर प्लस bx 4 फिर प्لसC फिर प्लसCX स्क्वाइब फिर प्लसC X फिर प्लसC X Q फिर उसके बाद प्लसDX फिर प्लसDX स्क्वाइब प्लसE और प्लसE X यह सारी हमने भैकस ओपन करने के बाद देख दिया और पर नीचे डिनॉमिन-टर as it is रहा अब denominator दोनों साइट पर सेम है तो हम इसको cancel कर देंगे जब cancel कर दिया तो अब हमारे सामने यहाँ पर result रह गया है यानि कि x squared to as it is रहेगा इस equal to और फिर हम इसको arrange कर लेते हैं यानि पहले हमने x4 वाली trumps लिख लेनी है जो हमें given है उपर x4 और bx4 एक जगह लिख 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 d x square यानि x square वाली drums लिख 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 ल लिया तो यहां पर bracket में आया B plus C फिर उसके बाद हमने यहां पर X square common लिया तो bracket में आया 2A plus B plus C and plus D bracket close फिर plus अब X common लिया तो bracket में B plus C plus D plus E फिर bracket close और पर constants हमने as it is लिख दिये now हमने consider किया 1 plus X equal as 0 के तो यहां पर X की value आगे minus 1 और यहां पर इसको हमने equation number 2 में पूरी equation में X equal to minus 1 पुट कर दिया जो यहां पर अभी आपके सामने मैं लिख रही हूँ यानि के bracket में B फिर X की जगा minus 1 फिर plus C फिर bracket close फिर 1 की जगा 1 फिर plus फिर minus 1 bracket close फिर plus फिर 1 plus minus 1 का square है फिर plus लिखा फिर D की जगा D लिखा X की जगा minus 1 plus E bracket close 1 plus फिर minus 1 इस तरह यह fast step फिर second step फिर फिर third step फिर हमने इसको और simplify करना है यानि हमने लिखा A फिर 1 फिर plus 1 क्योंकि minus 1 पे square है तो plus हो गया फिर plus लिखा फिर D multiply जब minus 1 से होगा तो यह हो जाएगा minus P फिर plus C और फिर यहां पे 1 फिर minus 1 स्कॉर ब्रैकेट क्लोस और पिर आ गया 1 minus 1 पे square यानि 1 बन गया है ब्रैकेट में 1 प्लस 1 फिर plus और पिर हो गया minus D plus E और ब्रैकेट में 1 minus 1 यह solve हो क्यों हो गया 2A यानि 1 प्लस 1 तू बन गया 2A फिर यह वाला part 0 हो गया क्योंकि 1 minus 1 0 होता है तो second part यहां 0 प्रैकेट के बाहर 1 plus 1 यानि 2 फिर plus और यह part भी 1 minus 1 0 हो तो यह भी part 0 हो गया अब 2A को 2 से multiply किया तो यहां पे आ गया 4A यह हमारा left hand side पे तो part आ गया 4A और right hand side पर हमें equation 2 में क्यों था x square तो x square में x की value है minus 1 तो यहां right hand side पर है minus 1 और उपर है square यानि minus 1 उपर square minus 1 पे square solve हो के होता है 1 तो यहां पर equals 2 से पहले है 1 फिर equal to का sign और फिर 4A तो A की value आ जाएगी 1 upon 4 A की value हमारे सामने आ चुकी है हमने consider किया था denominator को 1 plus x को और पर हमने solve किया अब हमने यहां पर equating method यूज़ करना है यानि equating method हमने यह चेक किया left hand side और right hand side यहां तो x4 given है right पर left पर कुछ नहीं given x4 की value हो तो 0 हमने लिख देना है और पर हमने लिखना है x4 bracket में a plus b bracket close अब यहां पर 0 से x4 divide होगा तो यह तो 0 हो जाएगी drum और A की value अभी हमने उपर find out की है जो कि है 1 upon 4 तो लिख देंगे 1 upon 4 फिर plus b तो यहां पर आ जाएगा b की value आ जाएगी हमारे पास minus 1 upon 4 इस तरह से a की value 1 upon 4 b की value minus 1 upon 4 now अब हम consider करेंगे यानि के हम x3 को both sides पे तो equation में यहां पर x3 नहीं था तो हमने 0 लिख दिया और पर x3 से x3 तो 0 से x3 डिवाइड होके 0 हो जाएगा हम यहां पर रह गया b plus c तो यहां पर b की value है minus 1 upon 4 अभी हमने find की है plus c और इस तरह c की value हा गई यह जब shift हो यह दर तो plus 1 upon 4 इस तरह से हमने c भी find कर लिया now हमने यहां पर equate कर दिना है x2 को तो right side में x2 given था लिख दिया left भी x2 और फिर bracket में यहां पर given है हमें 2 और फिर bracket में e की जगा 1 upon 4 फिर plus फिर उसके बाद यहां पर minus 1 upon 4 b की place पर फिर plus फिर c की place पर 1 upon 4 लिख देंगे और d as it is लिख दिया जाएगा bracket close कर दिया अब हमने इसको solve करने है नहीं x2 से x2 cancel तो 1 आ जाएगा equal to 2, 2, 1 तो 2, 2 तो जा 4 तो यह आ जाएगा 1 upon 2 फिर minus 1 upon 4 फिर plus 1 upon 4 फिर plus d तो minus 1 upon 4 plus 1 upon 4 cancel, 1 is equal to 1 upon 2 plus d और इस तरह से जब d की value find करनी है 1 upon 2 को दूसरी side shift करेंगे तो यह हो जाएगा 1 minus 1 upon 2 denominator यहाँ पर 1 है तो हमने solve किया तो आ जाएगा do denominator में और फिर numerator में आ जाएगा 2 minus 1 और फिर d की value आएगी 1 upon 2 इस तरह हमने a, b, c, d चारों values को find कर लिया है अब हम equate करेंगे x को तो यहाँ पर हमें 0 हमने लिखा क्योंग x given नहीं है और दोसरी side में b plus c plus d plus e लिख दिया तो यहाँ पर 0 is equal to अब b की place वे minus 1 upon 4, c की place वे 1 upon 4, d की place वे 1 upon 4 और e हमने as it is अब plus 1 upon 4 minus 1 upon 4 cancel तो यहाँ डिका 1 upon 2 plus e तो यहाँ पर e आ गया minus 1 upon 2 इस तरह से हमने e भी find out कर लिया जो constant से वो चारो हमारे तांचो a, b, c, d, e आ चुके हैं तो हम उसको equation 1 में put करेंगे equation 1 में e की place पर 1 upon 4 और पर नीचे denominator में 1 plus x है और फिर second में denominator 1 plus x square है और फिर b x plus c है तो b की place पर minus 1 upon 4 x फिर c की place पर 1 upon 4 पिर plus फिर यहाँ पर है 1 plus x square और hole पर है x square पर भी square है फिर यहाँ पर हमने d की place पर लेका 1 upon 2 x प्लस और e की place पर 1 upon 2 अब हमने इसको simplify किया तो यह हो गया 1 upon 4 और bracket में 1 plus x फिर हमने लिखा plus यहाँ पर लिखा 1 plus x square तो नीचे एस से टेस और यहाँ उपर common लिया 1 upon 4 तो bracket में आ जाएगा x plus 1 यहाँ बर भी हमने 1 upon 2 common लिया तो bracket में आ जाएगा x minus 1 upon 2 नहीं x minus 1 और नीचे denominator 1 plus x square पर square नाव हमने यहाँ लिखा 1 divided by 4 1 plus x bracket में फिर यहाँ लिखा हमने plus अब हमने यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यह minus था और यहाँ पर minus bracket के अंदर है तो यह आ जाएगा अब इसको में आरेंज कर जेती हूं यहाँ 1 minus x और दिवाइड बाइ 4 और ब्रकेत में 1 plus x square फिर प्लस और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर सितना x minus 1 नुमेरेटर और दिनोमेरेटर में 2 और ब्रकेत में 1 plus x square और पर square यह question complete है थैंक यू पर वाचिं